यहाँ पे आपको गिवन है एक रिंग, इस रिंग पे है चार्ज क्यू। अब आपको बताना है increment in the force stretching the wire अगर इस रिंग के सेंटर पे क्यू not charge को रख दिया जाए। अब यहाँ से आप सवाल समझ नहीं पाए होंगे, राइट। देखिए आपके पास एक रिंग थी, रिंग को आपने क्यू चार्ज दिया, अब ये क्यू चार्ज पूरी रिंग पे हो गया डिस्ट्रीब्यूट, राइट। Now अब ये क्या कर रहा है, एक दूसरे को रिपेल कर रहा है। क्योंकि ये दूसरे को रिपेल कर रहा है तो इस रिंग में एक तनाव आ जाएगा, एक स्ट्रेच आ जाएगा, राइट। अच्छा, इस स्ट्रेच की वजह से इस रिंग पे एक फोर्स होगा जिसको हम लोग स्ट्रेचिंग फोर्स बोल सकते हैं, ठीक है। नाउ अब क्या हुआ, इस रिंग के सेंटर पे क्यू not charge रख दिया गया। अब ये जो क्यू not charge है इन छोटे छोटे चार्जेस को रिपेल कर रहा है हर डायरेक्शन में, राइट, जिसकी वजह से ये रिंग अब और ज़्यादा बड़ी होना चाहिए, यानी कि इसमें और ज़्यादा स्ट्रेच होगा, यानी कि जो फोर्स था स्ट्रेचिंग का वो और ज़्यादा हो जाएगा। तो अब हमें इस सवाल में वो जो एक्स्ट्रा फोर्स है जो इंक्रीज हो रहा है उसको बताना है। क्लियर है? ओके। Now तो सवाल को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले जानते हैं ये जो फोर्स स्ट्रेचिंग the wire है ये क्या चीज़ है, है ना। कुछ नया सा फोर्स लग रहा है, बट हालांकि ये नया है नहीं। देखिए तो मैं आपको बता दूं ये कुछ और नहीं बल्कि ये टेंशन की बात कर रहा है। कैसे? देखो सबसे सिंपल एग्जांपल लेता हूँ। मान लीजिए आपके पास एक रोप है इस सीलिंग से अटैच्ड, ठीक है, आपने इस पर एक मास लटका दिया, मान लेते हैं वेट हो गया इसका एम जी। अब हम इसको कैसे सॉल्व करते हैं, हम देखते हैं इस स्ट्रिंग में एक स्ट्रेच आता है, राइट, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे दिखेगा, अगर आप फ्री बॉडी डायग्राम बनाओगे, हम लोग लगाते हैं इसमें टी और नीचे इसका रहता है इसका वेट, और स्ट्रिंग में क्या करेंगे, स्ट्रिंग में यहाँ पे लगाएंगे हम लोग इसके एंड पॉइंट पे टेंशन। अभी टेंशन क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि ये स्ट्रिंग स्ट्रेच हो रही है। सेम चीज यहाँ पर इस डिस्क के साथ हो रही है, डिस्क भी स्ट्रेच हो रही है। अच्छा देखो यहाँ पे जो टेंशन है कहाँ लगता है, टेंशन लग रहा है आपके एंड पॉइंट पे, हालांकि सारे पॉइंट्स पे है बट हम जिस पॉइंट पे कैलकुलेट कर रहे हैं वो एंड पॉइंट है। और यहाँ पे आप देखोगे ये कहाँ लग रहा है, इस स्ट्रिंग की बॉडी से अवे, राइट। तो यहाँ पर भी जो टेंशन लगेगा इस रिंग में, हम जो भी एलिमेंट लेंगे उसकी बॉडी से अवे लगेगा। क्लियर थी इसी बात। नाउ अब हम लोग एक एलिमेंट लेते हैं, एलिमेंट हमने लिया ए सी बी, ये इस रिंग का एक छोटा पार्ट है। क्लियर थी इसी बात। अब इसके पार्ट के एंड पॉइंट कहाँ है, देखिए ए और सी, सॉरी ए और बी एंड पॉइंट है। इस पे अब डायरेक्शन क्या होगा टेंशन का, सीधी सी बात है अवे फ्रॉम the body, तो किधर लगेगा आपको, ये डायरेक्शन आएगा आपका। क्लियर इतनी सी बात। ये हो गया आपका टेंशन का डायरेक्शन। अब एक ही बॉडी है तो टेंशन भी सेम होनी चाहिए, तो टेंशन क्या मिला हमको, टी और ये टी, क्लियर है। अब आप थोड़ा सा ध्यान से देखिए, अगर हम इस टेंशन को, ये होती है टेंजेंशियल डायरेक्शन में, राइट now अगर हम इसको पीछे लेके जाएं तो ये दोनों के दोनों टेंशन के डायरेक्शन है एक पॉइंट पी पर कट कर जाएंगे। क्लियर इतनी सी बात। नाउ अगर हम एज्यूम करें, यहाँ पर देखो इस पी को और ओ को हमने कनेक्ट भी कर दिया है। अब आप थोड़ा सा अपनी क्लास टेंथ की मैथमेटिक्स को याद करिए, अगर किसी पॉइंट से किसी सर्कल पर दो टेंजेंट डाले जाए तो वो दोनों टेंजेंट की जो लेंथ है सेम होती है, राइट। तो यहाँ पर पी ए और पी बी बराबर है, राइट। और देखिए ओ बी और ओ ए बराबर है क्योंकि सर्कल की रेडियस है, और पी और ओ कॉमन लाइन है दोनों ट्राइंगल में। सीधी सी बात है दोनों ट्राइंगल कॉन्ग्रुएंट है, राइट, क्लियर है। नाउ इसका मतलब क्या है, देखिए अब यहाँ से समझते हैं। तो मान लेते हैं ये जो लाइन है पी ओ और ओ बी, इनके बीच एंगल एक थीटा एंगल है, तो हमारा जो एलिमेंट है टोटल एंगल उसका क्या हो जाएगा, टू थीटा, राइट। अच्छा, नाउ एक चीज देखिए, जो टेंजेंट है होती है नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो हम लोग अगर हम यहाँ पे ध्यान से देखें तो हमें एक एंगल दिखेगा, देखो ये वाला ट्रायंगल में one eighty, right, ninety already निकल चुका है, तो क्या बचेगा ये नाइन्टी माइनस थीटा। तो हमें एक एंगल मिलेगा ये बाहर वाला, ये कितना मिल जाएगा, थीटा। क्लियर है इतना। अब मैं देखिए अलग से लिख देता हूँ इसको, तो हमें यहाँ पर मिला थीटा एंगल, ये थीटा हो जाएगा हमारा यहाँ पर, ठीक है। ये हमारी थी हमारी टेंशन, ये थी हमारी टेंशन, क्लियर है। अब हम लोग इसको ध्यान से थोड़ा सा कैलकुलेट करते हैं, सिंपली मैथमेटिक्स है, राइट। अब आप ध्यान से देखो तो इस टेंशन का ये कंपोनेंट क्या हो जाएगा, टी कॉस थीटा, और एक कंपोनेंट मिलेगा सेंटर की तरफ, राइट, इस तरफ, ये क्या हो जाएगा आपका टी साइन थीटा, क्लियर है ना। सेम चीज मिलेगी दूसरी टेंशन के लिए, राइट। यहाँ पर देखो, ये देखो, तो ये आपका हो गया टी कॉस थीटा और अगेन सेंटर की तरफ टी साइन थीटा, राइट। थोड़ा फिगर में हौच पौच हो रहा है तो मैं अलग से आपको दिखा दे रहा हूँ। तो यहाँ पर हमको मिल रहा है इस तरीके से, ठीक है। ये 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 थी हमारी दोनों टेंशन, ये था हमारा टी कॉस थीटा, ये था हमारा टी कॉस थीटा, और यहाँ पर टू टी साइन थीटा दिख रहा है आपको, ठीक है। नाउ अब आप ध्यान दीजिए, टी कॉस थीटा, ये टी कॉस थीटा दोनों इक्वल एंड अपोजिट डायरेक्शन में, तो क्या हो जाएंगे, कैंसिल आउट। तो आपको जो नेट फोर्स मिलेगा वो मिलेगा आपका यहाँ पर two T sine theta towards the centre. एक बात क्लियर है, ओके। तो ये तो हो गई टेंशन की बात। दूसरी बात क्या है, हमने बोला था कि ये जो सेंटर में चार्ज रखा है ना, ये रिपल्सन क्रिएट करेगा, तो इस फोर्स को भी कैलकुलेट करते हैं, राइट। Now हमने माना था हमारा एक छोटा सा एलिमेंट था ए सी बी, और आप ध्यान दें तो अभी अभी हमने प्रूव किया था कि ये जो दो ट्रायंगल बन रहे हैं, ये ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट है, जिसका मतलब ये होगा कि ए सी और सी बी जो आर्क है दोनों आर्क लेंथ बराबर होगी, राइट। तो नाउ अब हम लोग क्या करेंगे, हमने यहाँ पे लिया, देखिए ये ए सी बी को, ठीक है, पॉइंट सी को ओ से कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है, ये हमारा ए और ये हो गया हमारा बी, ये रहा सी, ठीक है। अब हम इस आर्क पर एक छोटा सा एलिमेंट लेते हैं, मान लीजिए हमने यहाँ पे लिया हुआ है, ठीक है, इसको हमने कनेक्ट किया यहाँ पे इससे, इसका एंगल है यहाँ पे, मान लीजिए कोई एंगल थीटा है, ठीक। नाउ तो इस पे इस एलिमेंट पे फोर्स किधर होगा, सीधी सी बात है, इस एलिमेंट पे फोर्स होगा इस डायरेक्शन में। क्लियर इतनी सी बात। नाउ अब आप ध्यान दीजिए, चूंकि ये सिमेट्रिक है तो ऐसा ही हमें एक और एलिमेंट इस तरफ भी मिलेगा, दूसरी तरफ डिट्टो, जिसका एंगल भी यहाँ पे थीटा हो रहा होगा और इसका फोर्स कुछ इस तरह से जाएगा, राइट। अब इसको हम लोग दो पार्ट में ब्रेक करते हैं, एक तो अलोंग the O C direction, ये मान लिया अलोंग ओसी डायरेक्शन, राइट, और एक ओसी के परपेंडिकुलर, ये दिख गया, ठीक है। अब देखिए तो ये एंगल, ये वाला एंगल भी थीटा हो जाएगा। तो मान लेते हैं यहाँ पर कोई फोर्स डी एफ रहा होगा, ठीक है, छोटा एलिमेंट है तो छोटा फोर्स, ये हो जाएगा आपका D F cos theta, perpendicular हो जाएगा आपका D F sine theta. Similarly हम लोग देखते हैं दूसरे एलिमेंट पे जो जस्ट इसका अपोजिट है, तो यहाँ पर आपको क्या दिखेगा, देखो यहाँ पे आपको दिख रहा है ऐसे ये एंगल थीटा है, यहाँ पे मिलेगा ये डी एफ, डी हो गया आपका डी एफ कॉस थीटा और इस तरफ आएगा आपका डी एफ साइन थीटा। अब आप ध्यान दीजिए यहाँ पर ये जो डी एफ साइन थीटा है और ये जो डी एफ साइन थीटा है ये इक्वल एंड अपोजिट है, ये कैंसिल आउट हो जाएंगे। तो नेट फोर्स क्या मिलेगा, देखो नेट फोर्स हम अगर पूरे में सम करेंगे तो आपको मिलेगा ये वाला सिर्फ और सिर्फ ओ सी के डायरेक्शन में, यानी कि रेडियल डायरेक्शन में। क्लियर इतनी सी बात। नाउ अब हमें इस फोर्स को कैलकुलेट करना है, ओके, क्लियर इतनी सी बात। तो कैसे करेंगे देखिए, अब देखो नेट फोर्स क्या होगा, तो सबसे पहले लिखते हैं डी एफ। डी एफ हमारा हो जाएगा यहाँ पे के, ठीक है, Q naught D Q upon radius का स्क्वायर are square, right. अब हमें इतना तो चाहिए नहीं, हमें क्या चाहिए, इसका कॉस कंपोनेंट। यहाँ पे हमने लिख दिया इसका कॉस थीटा, ठीक है, ये कॉस थीटा हो गया डी एफ कॉस थीटा। अब इस रिंग पे हमें टोटल फोर्स निकालना हो तो इसको क्या कर देंगे, इंटीग्रेट। ये हो गया आपका नेट फोर्स इस रिंग पर। क्लियर है इतनी सी बात। तो इस रिंग में हम लोग डी क्यू कैसे निकालेंगे, देखो तो डी क्यू क्या हो जाएगा, सिंपली देखो इस पूरी रिंग में कितना चार्ज था, क्यू डिवाइड बाई कितना इसकी total length, two pi r, ठीक है। नाउ हमने कितना लिया, छोटा सा एलिमेंट, उसकी लेंथ क्या हो जाएगी, आर डी थीटा, राइट। तो हम लोग इसको देखो इसको हम लोग मान ले रहे हैं लीनियर चार्ज डेंसिटी हो गई आपकी लैम्डा। तो आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, D Q, D Q equal to आपको मिल जाएगा lambda R D theta, right. अब इसको हम लोग इसमें पुट कर देंगे, देखो ध्यान से, तो यानी कि हमको एफ मिल रहा है, नेट एफ मिल रहा है K times Q naught upon R square lambda R D theta cos theta, right. और इसका इंटीग्रेशन कहाँ से कहाँ तक, देखो आप दो तरीके से कर सकते हो, ठीक है, जीरो से थीटा कर दो, उसका टू टाइम्स कर दो, या फिर minus theta to plus theta, ठीक है, चाहे जैसे कर लो। सिमेट्रिक है तो हम लोग यहाँ पे कर दे रहे हैं जीरो से थीटा इंटू टू, राइट। तो देखो ये फोर्स क्या आ जाएगा निकल के, निकल के आपका two K Q naught lambda upon R integration of cos theta d theta, zero से थीटा तक। अब इसका इंटीग्रेशन क्या आएगा, साइन थीटा, राइट। तो आपको यहाँ पे मिलेगा two K Q naught lambda upon R bracket में sine theta zero to theta. Limit put करोगे साइन जीरो जीरो और साइन थीटा साइन थीटा, तो आपको यहाँ पे मिलेगा F is equal to two K Q naught lambda upon R sine theta. अब ये फोर्स किधर था इस रिंग पे, देखो इस रिंग पे रेडियली आउटवर्ड, ठीक है। नाउ तो आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो आपके पास ये एलिमेंट था रिंग का, इस पे एक फोर्स लग रहा है आउटवर्ड और टोटल लग रहा है यहाँ पर टू टी साइन थीटा। अच्छा, क्या ये रिंग मूव कर रही है? नहीं, रिंग रिंग तो इक्विलिब्रियम में, इसका मतलब ये दोनों फोर्स होने चाहिए इक्वल, राइट। Now तो अब हमें क्या करना है, सिंपली वैल्यूज को कंपेयर करा देना है। ये तो हमारा एफ था, एफ बराबर क्या हो गया हमारा two T sine theta, right. अब देखो साइन थीटा से साइन थीटा कैंसिल, टू से यहाँ पे टू कैंसिल, आपको क्या मिला यहाँ पर देखो टी is equal to आपको मिल गया यहाँ पर K Q naught lambda upon R. अब हम यहाँ पे वैल्यूज पुट कर देंगे, राइट। तो के क्या होता है, one upon four pi epsilon naught, ठीक है, क्यू not का क्यू not, are यहाँ पे है ही, और लैम्डा हमारा क्या था Q upon two pi R. I hope video आपको अच्छा लगा होगा, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। Thank you and have a nice day.